तो आ गई हूँ मैं आज आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी रेसिपी लेकर के। तो अगर आप कभी दाल सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं तो इस aalu ki sabji को बनाकर खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी और बहुत ही क्रीमी टेक्सचर की बनाकर तैयार की है मैंने। और आप इसी को नान रोटी के साथ, चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी खाइएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। चैनल पर नहीं हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना।
स्वागत है आप सभी का Swati ki Desi rasoi में। तो फिर देर किस बात की है, बनाना स्टार्ट करते हैं।
तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने करीबन एक किलो आलू लिए हैं, जिसको मैंने अच्छी तरीके से उबाल लिया है। जो बड़े साइज़ के आलू हैं मैं उसको कट कर लूँगी और मैं इस तरीके से इस आलू के अंदर, सभी आलू के अंदर छेद कर दूँगी ताकि मसाला अच्छी तरीके से आलू के अंदर तक जा सके। तो चलिएगा मैं सारे आलूओं को तैयार कर लेती हूँ काट के। तो देखिएगा जो बड़े साइज़ के आलू थे मैंने सबको कट कर दिया है और बीच से मैंने इसके अंदर चक्कू को गोद दिया है। तो मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें मैंने एक करछी तेल डाल दिया है। सारे तेल को अच्छी तरीके से सा, सारी तरफ फैला दूँगी और अब आलूओं को डाल के अच्छी तरीके से मैं इसको भून लूँगी। जब तक एक कोटिंग नहीं हो जाती है आलू के ऊपर, उस तरीके की कोटिंग नहीं आ जाती है, तब तक हमें आलू को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेना है। तो चलिएगा मैंने सारे आलूओं को तैयार कर लिया है भून के। तो चलिएगा अब आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो उसी तेल के अंदर मैंने दो तेज़पात ऐड कर दिए हैं, चार से पाँच लौंग और दस से बारह मैंने काली मिर्च, आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और दस से बारह लहसुन की कलियों को कट करके डाल दिया है। तो चलिएगा अब इसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। तो मैंने ये चार मीडियम साइज़ की प्याज को चॉपर में डाल के बहुत ही महीन सा चॉप कर लिया है। तो चलिएगा अब लो टू मीडियम फ्लेम पे अच्छी तरीके से प्याज की भुनाई कर लेते हैं। तो जितनी जितनी अच्छी तरीके से आप मसालों की भुनाई करेंगे आपकी सब्जी जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। तो देखिएगा प्याज जो है अच्छी तरीके से भुन गई है। तो चलिएगा हम इसके अंदर कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेते हैं। तो एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नॉर्मल लाल मिर्च आती है मैंने वो ऐड करी है। आप चाहें तो फुली फुल्ली इसको स्किप कर सकते हैं। तो चलिएगा अब मैं इसको अच्छी तरीके से मिला दूंगी। तो गैस को बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रखना है, वरना मसाले जल सकते हैं। तो मैंने ये चार मीडियम साइज़ के टमाटर को चॉपर में कट करके लिया है। तो चलिएगा मसाले में इसकी भी भुनाई कर लेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से हमें सारे मसाले की भुनाई करनी है। तो चलिएगा मसाले के अंदर हम थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं ताकि टमाटर अच्छी तरीके से गल सके। और टमाटर को और अच्छी तरीके से गलाने के लिए मैंने इस टाइम पर इसके अंदर नमक डाल दिया है, डेढ़ चम्मच। आप अपने अनुसार नमक को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप एक किलो आलू बना रहे हैं तो आप बिल्कुल इसके अकॉर्डिंग ही बनाइएगा, आपके आलू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होंगे। तो चलिएगा मैंने लिड ढक के पकने के लिए छोड़ दिया था। मसाला अच्छी तरीके से हमारा पक गया है। तो आप देख ही सकते हैं बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से हमारा मसाला जो है पक के तैयार है।
तो चलिएगा, अब मैं इसके अंदर मलाई का यूज़ कर रही हूँ। तो ये घर की ही मलाई है, एक कटोरी मैंने मलाई ली है, जिसको मैंने अच्छी तरीके से फेंट लिया है। बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर के हम ये दम आलू बनाकर तैयार करेंगे, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। ना ही फालतू झंझट है, ना ही कुछ और है। तो चलिएगा, अब अच्छी तरीके से चलाते रहेंगे जब तक कि अच्छी तरीके से इसके अंदर तेल सेपरेट नहीं हो जाता है। तो देखिएगा, मैंने इसको अच्छी तरीके से मिला दिया है। तो यकीन मानिएगा, ये हमारे आलू बहुत ज़्यादा क्रीमी टेक्सचर के बन के तैयार होंगे। तो आप देख ही सकते हैं, दो से तीन मिनट के लिए मैंने लिड ढक के रख दिया था। तो आप देख ही सकते हैं कि ऑयल जो है बिल्कुल सेपरेट हो गया है और बिल्कुल सरफेस पे आ गया है। तो चलिएगा, अब इसको चला देंगे फिर से। तो यकीन मानिएगा, ये दम आलू बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होंगे। तो बिल्कुल मतलब जैसे कहते हैं ना, दम आलू दम आलू में बिल्कुल दम होना चाहिए तो इसमें बिल्कुल दम के आलू बनेंगे ये। तो चलिएगा, मसाला सारा अच्छी तरीके से भुन गया है। अब मैं इसको इसके अंदर दो कप के करीबन मैंने इसके अंदर पानी ऐड कर दिया है। पानी आप अपने मन मुताबिक रख सकते हैं, कम या ज़्यादा जितना भी आपको चाहिए। तो चलिएगा, लिड ढक के मैंने पाँच से छः मिनट के लिए इसको पका लिया है, जब तक इसका जो ग्रेवी है अच्छी तरीके से पक नहीं गई है। तो ग्रेवी बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से पक गई है। अब मैं इसके अंदर आलू डाल दूँगी जो मैंने फ्राई करके रखे हैं। तो चलिएगा, सारे आलूओं को इसके अंदर ऐड कर देंगे ग्रेवी के अंदर। तो अच्छी तरीके से अब हम इसको मिला देंगे। तो मैंने चार से पाँच मीडियम साइज़ की मिर्चों को बीच से कट करके लिया है। एक चम्मच मैंने इसके अंदर गरम मसाला पाउडर ऐड कर दिया है। तो चलिएगा, अब इसको भी चला देंगे। तो यकीन मानिएगा, ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। तो आप अपने अकॉर्डिंग ना इस सब्ज़ी को बना सकते हैं। अगर आप थोड़े कम आलू लें तो उसके हिसाब से आप मसाले का यूज़ करें। तो चलिएगा, मैंने लिड ढक के इसको पका लिया है दस से बारह मिनट के लिए। तो बिल्कुल अच्छी तरीके से पक गई है। तो मैंने ये थोड़ी सी कसूरी मेथी को तवे पे भून के ले लिया है, बिल्कुल क्रश करके डाल दिया है। इससे इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा टेस्ट आता है और बिल्कुल नेक्स्ट लेवल पर पहुँच जाती है सब्ज़ी। ये इसको ज़रूर डालिएगा। तो आप देख ही सकते हैं सब्ज़ी की सूरत की कितनी ज़्यादा हमारे जो है क्रीमी से दम आलू बन के तैयार हैं, बहुत ही कम झंझट में और बहुत ही कम सामान में। और देखिएगा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं। तो जितने ये देखने में टेस्टी हैं उतने ही खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। एक बार इसको बनाकर ज़रूर देखिएगा और अपने घर वालों को खिलाइएगा, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो चलिएगा, अभी मैं आपको कट करके दिखाऊंगी कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से हमारे आलू कट हो रहे हैं और बहुत टेस्टी भी बन के तैयार हुए हैं। आप चाहें ना, जब आपके घर में कोई मेहमान आ जाए तो आप ये भी खिला सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि नॉन वेज ही बनाएं या फिर पनीर बनाकर खिलाएं। अगर इस तरीके से आलू बनाएंगे ना तो वो आपसे अगली बार इस आलू को ही बनवा कर खाएंगे और ख़ुद मुंह से बोलेंगे कि आप वही आलू बनाकर खिलाइएगा। तो देखिएगा, आप पूरी वीडियो को वॉच कीजिएगा। तो चलिएगा, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए bye bye and take care.